Hello everyone, welcome to my YouTube channel polyelectika. अभी तक हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में हमारा फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो चुका है। आज के लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे अपना नया चैप्टर हाउस wiring, जिसमें हम wiring के बारे में पूरा पढ़ेंगे। wiring क्या होता है, wiring के टाइप्स, wiring कैसे किस किस तरीके से किया जाता है, उसमें क्या-क्या सावधानियाँ रखी जाती है, ये सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Wiring. What is wiring? Wiring क्या होता है? Electrical wiring is a process of connecting cables and wires to the related devices such as fuse, switches, sockets, lights, fans, etcetera to the main distribution board is a specific structure to the utility pole for continuous power supply. Wiring जो शब्द है उससे तो हम लोग सभी परिचित हैं। इलेक्ट्रिकल wiring एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से घर के सभी डिवाइसेस या फिर किसी भी प्लेस के सभी डिवाइसेस जैसे fuse, switches, socket, light, fan यहाँ सब तक लेकर आते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो मेन सोर्स से सारे डिवाइसेस को कनेक्ट करने का जो माध्यम है वो होता है wiring. Electric wiring as used to provide power in buildings and structures commonly referred to as building wiring. Electric wiring में पावर को हम बिल्डिंग या फिर किसी भी स्ट्रक्चर में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जिसे हम लोग जनरली बिल्डिंग wiring कहेंगे। और आसान शब्दों में देखें तो क्या होगा, जो भी हमारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हैं या फिर इलेक्ट्रिकल मशीन है, उन सभी को सप्लाई देने के लिए तार या केबल के थ्रू सप्लाई सोर्स से जोड़ना, ये होता है इलेक्ट्रिक wiring. इलेक्ट्रिक wiring करते समय हमें बहुत सारी सावधानियाँ रखनी पड़ती है। इलेक्ट्रिक wiring करने के लिए एक एक्सपीरियंस्ड इलेक्ट्रीशियन की ज़रूरत पड़ती है। इलेक्ट्रिक wiring को हम लोग कई भाग में बांट सकते हैं, जैसे कि हो गया डोमेस्टिक wiring, इंडस्ट्रियल wiring. तो ऐसे ऐसे wiring जिसे हम लोग अपने घरों में, किसी कार्यालय में, किसी अपार्टमेंट में, किसी बिल्डिंग में, किसी बड़े मॉल में या फिर ये किसी बड़ी इमारतों में इसमें करेंगे, ये होगा हमारा डोमेस्टिक wiring. ये सारी चीज़ें डोमेस्टिक wiring के अंतर्गत आएंगी। और दूसरा है इंडस्ट्रियल wiring, जिससे फैक्ट्रीज़ में स्ट्रीट लाइट, जहाँ भी जनरेशन होता है, सब स्टेशन, ये सभी में जो वायरिंग्स होती हैं वो आएंगे इंडस्ट्रियल wiring के अंतर्गत। ये सभी इंडस्ट्रियल wiring के अंतर्गत आएंगे।
अब देखिए, जैसे ये हो गया हमारा स्विच बोर्ड। स्विच बोर्ड में हम लोग यहाँ से सप्लाई लेकर आए हैं। ये हो गया हमारा स्विच बोर्ड। स्विच बोर्ड में यहाँ से सप्लाई लाने के लिए हम लोग एक वायर का यूज़ किए हैं। अब स्विच बोर्ड से डिफरेंट डिफरेंट लैंप और डिफरेंट डिफरेंट फ़ैन हो गया, इन सब में सप्लाई देने के लिए जिस जिस वायर का यूज़ किए हैं, तो ये जो पूरा प्रोसीजर हो गया, ये कहलाता है हमारा wiring. मतलब कि, किसी मशीन, किसी इक्विपमेंट को इलेक्ट्रिसिटी से जोड़ने के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं इलेक्ट्रिक wiring. Wiring के इसी दौर में हम देख लेते हैं कुछ जानकारी वायर के बारे में भी। तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन लेते हैं कलर कोड के बारे में। जनरली हम घर में देखेंगे तो तीन कलर के वायर्स रहते हैं। एक सिंगल फेस कनेक्शन जो घर में होता है उसमें तीन तरह के वायर रहते हैं, तीन कलर के। एक होता है रेड, एक होता है ग्रीन और एक होता है ब्लैक। तो इन तीनों तारों का अलग-अलग मतलब होता है। जो रेड वायर है वो लाइव वायर को रिप्रेजेंट करता है। लाइव वायर मतलब फेज़, फेज़ को रिप्रेजेंट करता है। जो ब्लैक वायर होती है वो न्यूट्रल को रिप्रेजेंट करता है। किसी भी मशीन को चलाने के लिए एक फेज़ और एक न्यूट्रल के बीच में कनेक्शन करना होता है। तो ये हो गया हमारा एक फेज़ और एक न्यूट्रल वायर, रेड कलर का फेज़ वायर, ब्लैक कलर का न्यूट्रल वायर। इसके अलावा एक एक्स्ट्रा तीसरी वायर होती है जो होती है ग्रीन कलर की, और ये ग्रीन कलर का वायर अर्थिंग के लिए यूज़ होता है। तो कोई भी हम लोग स्टैंडर्ड थ्री पिन प्लग देखेंगे जो कि एक ट्रायंगुलर शेप की होती है, तो, तो उसमें वायर्स का कनेक्शन कुछ इस तरीके से किया जाता है। नीचे के दो प्लग्स में एक में होता है न्यूट्रल, एक में होता है फेस, और उस प्लग में जो सेंटर में बड़ी पिन होती है वो होती है अर्थिंग की। अर्थिंग वायर को हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमारे जो भी इक्विपमेंट होंगे, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, उसके आउटर बॉडी में अगर किसी वजह से चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, किसी वजह से उसमें करंट आने लगेगा, तो वो सभी जो है तो वो चार्जेस अर्थिंग वायर के थ्रू ग्राउंड हो जाएंगे, अर्थ हो जाएंगे। जो आउटर बॉडी है वो सेफ रहेगा। अगर किसी इक्विपमेंट में अर्थिंग वायर नहीं रहेगा और उसके आउटर बॉडी पे कोई चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहे हैं, तो इससे क्या होगा, इससे जो भी ह्यूमन रहेगा उसके कांटेक्ट में आने से उसे करंट लगने का संभावना होगा, उसे करंट लग सकती है। ये ह्यूमन सेफ्टी के पर्पज़ से देखा जाए तो ख़तरनाक हो सकता है। इसके वजह से किसी भी इक्विपमेंट में अर्थिंग करना ज़रूरी होता है।
तो ये हमने देख लिया कि तीनों कलर तीनों कलर के वायर्स को किस तरीके से यूज़ किया जाता है। रेड को फेस के लिए, ब्लैक को न्यूट्रल वायर और ग्रीन को अर्थिंग वायर। इनके अलग अलग रंगों का यूज़ करने का एक रीज़न ये भी है ताकि हम ईज़िली आइडेंटिफाई कर पाएँ कि कौन सा वायर किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। अगर मान लीजिए हम अर्थ, फेस और न्यूट्रल के लिए तीनों के लिए सेम कलर की वायर यूज़ कर लेंगे तो कोई भी फॉल्ट आने पर ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाएँगे कि किस वायर में फॉल्ट आया है, किस वायर में प्रॉब्लम हुआ है। इसके वजह से कनेक्शन और wiring के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो wiring में डिफरेंट डिफरेंट कलर के वायर चूज़ करना एक बेस्ट तरीका होता है wiring के लिए। इसी सीक्वेंस में हम लोग wiring के तरीके भी देखेंगे। तो ये हो गया हमारा टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिक wiring. ये एक डोमेस्टिक wiring का तरीका हो गया कि इसके कौन-कौन से प्रकार होंगे। जो हमारा डोमेस्टिक wiring होगा उसमें कितने, उसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम कनेक्शन कर सकते हैं wiring का कनेक्शन। चलिए देखते हैं कुछ कनेक्शन। तो कितने प्रकार के होते हैं इलेक्ट्रिक wiring. फर्स्ट हो गया हमारा cleat wiring, cleat wiring. First हो गया cleat wiring. Second is wooden casing and capping wiring, casing and capping. Third है सी टी एस और आर टी एस और P V C sheath wiring, lead sheath या फिर मेटल सीथ wiring. फिफ्थ है कंडक्ट wiring. ये हो गए हमारे पांच प्रकार के wiring. इन, इन सभी को हम लोग डिटेल में देखेंगे आगे। तो सबसे पहले देखते हैं cleat wiring. Cleat wiring system. ये जो cleat wiring सिस्टम है ये बहुत इजी और बहुत चीप सिस्टम है। This system of wiring comprise of ordinary V I R और P V C insulated wires braided and compounded held on walls और ceilings by means of porcelain cleats, plastic और वुड। इस तरीके के जो सिस्टम होता है, इस तरीके के wiring सिस्टम में vulcanised India rubber V I R या फिर polyvinyl chloride P V C insulated wires जो रहेंगे उनका हम यूज़ करेंगे। इन वायर्स को जो चीनी मिट्टी के क्लिट्स बने होंगे उनकी सहायता से वॉल या फिर सीलिंग पे अटैच करेंगे, वॉल या फिर सीलिंग पर फिक्स करेंगे।
इनमें जो क्लिट्स बने होते हैं वो ज़्यादातर चीनी मिट्टी के इस्तेमाल होते हैं। इन चीनी मिट्टी के जो क्लिट्स हैं उसमें दो वायर या फिर तीन वायर के खांचे बने होते हैं। उपयोग के हिसाब से दो या फिर तीन वायर के डिफरेंट शेप के खांचे बने हुए क्लिट मिलते हैं। तो इस तरीके के क्लिट में क्या होता है, खांचे बने होते हैं जिनमें से वायर्स को गुजारा जाता है और उस खांचे का एक कवर होता है जिसे दीवार पर फिक्स कर दिया जाता है। तो इस तरीके से क्लिट wiring में दो पीसेस होते हैं जिन्हें क्लिट कहते हैं, एक क्लिट है और एक उसका कवर है। Cleat wiring is a temporary wiring system, therefore it is not suitable for domestic premises. ये जो cleat wiring है ये एक तरीके का टेम्परेरी wiring सिस्टम होता है। ये परमानेंट नहीं होता है, स्थायी नहीं होता है, ये एक अस्थायी wiring है। इसके इसके वजह से डोमेस्टिक wiring में cleat wiring का यूज़ नहीं किया जाता है। cleat wiring का यूज़ पहले होता भी था, पर अभी के डेट में cleat wiring को ऑलमोस्ट नेग्लेक्ट हो चुका है। देखते हैं cleat wiring दिखता कैसे है। ये है हमारा cleat wiring के क्लिट्स, जिसमें टू स्पेसेस हैं इस वाले में, जिसमें लेफ़्ट वाले में टू स्पेसेस हैं और राइट वाले में थ्री स्पेस हैं वायर के जाने के लिए। इन क्लिट्स को दीवार पर लगाया जाता है, उसमें से वायर्स पास कराने के बाद कवर से ढक कर उसे वॉल पर फिक्स कर दिया जाता है। ये यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो लगे हुए हैं क्लिट्स, ये और ये वायर्स गुजर रहे हैं, उनकी वो क्लिट की सहायता से दीवार पर लगे हुए हैं, फिक्स हुए हैं। और यहाँ पर भी देख सकते हैं ये वायर्स पास होने की जगह है, जो कि दोनों वायर्स क्लिट के बीच में फंसे हुए हैं, क्लिट के बीच में अटैच्ड हैं। अब इन क्लिट्स को दीवार पर एक स्क्रू की सहायता से फिक्स कर दिया जाता है। ये तो हो गया cleat wiring का एक डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन। इसके आगे इसके कुछ फ़ायदे और नुकसान भी देख लेते हैं, क्या-क्या होते हैं। तो cleat wiring के क्या एडवांटेजेस हैं, चलिए देखते हैं। Advantages of cleat wiring.
It is simple and cheap wiring system. ये जो cleat wiring है वो बहुत सिंपल होता है, साथ ही साथ बहुत सस्ता भी होता है। अगर कहीं पे टेम्परेरी wiring करना है तो उसके हिसाब से ये परफेक्ट है, इकोनॉमिकली भी ये बहुत सही है। सेकेंड एडवांटेज क्या है? Most suitable for temporary use that is under construction building और आर्मी कैंपिंग। ये जो है टेम्परेरी तरीके की wiring है, इसलिए ये किसी भी अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग, जैसे कि कोई कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग है उसमें किसी इक्विपमेंट, कोई भी मशीन को चलाने के लिए, मान लीजिए वेल्डिंग मशीन, कटर मशीन, कोई भी मशीन को चलाने के लिए जो wiring के लिए ज़रूरत होगा, वहाँ पे हम cleat wiring का यूज़ कर सकते हैं। आर-, आर्मियों की कैंप वगैरह में, ये सारी चीज़ों में भी इस cleat wiring को यूज़ कर सकते हैं। कुल कुल मिला के देखा जाए तो जहाँ पे टेम्परेरी यूज़ होगा, तो जहाँ पे टेम्परेरी यूज़ होगा वायर का, वहाँ पे हम लोग cleat wiring का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, as the cables and wires of cleat wiring system is in open air, therefore fault in cable can be seen and repair easily. जो cleat wiring है उसमें जो केबल बिछे होते हैं, जो वायर्स लगे होते हैं, वो खुले होते हैं, वो कोई पैक्ड जगह में नहीं होते। वो तो उसमें क्या होगा, कोई भी प्रॉब्लम होगा, कहीं पे ओपन वायर का कोई प्रॉब्लम हुआ या फिर कहीं शॉर्ट सर्किटिंग का प्रॉब्लम हुआ, तो वो चीज़ें हम ईज़िली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आसानी से देखकर ही पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर फॉल्ट है और उसे आसानी से रिपेयर भी कर सकते हैं। तो ये इसका एक एडवांटेज हो गया कि इसमें कोई भी फॉल्ट का हम आसानी से पता लगा सकते हैं और उसे आसानी से रिपेयर भी कर सकते हैं। Next, cleat wiring system installation is easy and simple. क्योंकि ये एक टेम्परेरी तरीके का इंस्टॉलेशन है, टेम्परेरी तरीके की wiring है, इसका इंस्टॉलेशन भी बहुत आसान हो जाता है और सिंपल भी है। इसका जो इंस्टॉलेशन है, इसको जहाँ पे स्थापित करते हैं इस wiring को, वो बहुत आसान तरीका है और इजी भी है। Customization can be easily done in the wiring system, example alternation and addition. Customization, customization में क्या हुआ, कस्टमाइज़ करना मतलब उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन, उसमें कोई भी चेंजेस करने हैं हमको, तो इस wiring system में आसानी से किया जा सकता है। जैसे कहीं पर वायर्स का एक्सटेंशन करना है, कहीं पर वायर को बढ़ाना है या कहीं पर अलग जगह पे कनेक्शन देना है, उसमें कोई एक्स्ट्रा वायर कनेक्ट करना है, तो ये सारी चीज़ें cleat wiring में आसानी से हो सकती है। कोई भी कस्टमाइजेशन, कोई भी मॉडिफिकेशन करना आसान है cleat wiring में।
Inspection is easy and simple. इसका इंस्पेक्शन बहुत ही आसान है, इसका रख रखाव, इसका देख रेख, क्योंकि इसमें सारे वायर्स ओपन होते हैं, किसी भी कवर द्वारा ढके नहीं होते, तो उनको देखकर ही उनका आसानी से इंस्पेक्शन किया जा सकता है और इसलिए इसका देख रेख जो है आसान और सिंपल हो जाता है। तो ये हो गया हमारा क्लिट wiring का एडवांटेज। इसके एडवांटेज होने के साथ साथ ही कुछ नुकसान भी है, तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं कौन-कौन से नुकसान होते हैं। Disadvantages of cleat wiring system. Cleat wiring system के नुकसान या फिर क्लिट wiring सिस्टम के क्या-क्या ड्रॉबैक हैं, ये सभी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। फर्स्ट है appearance is not so good. इस तरीके के जो wiring का प्रदर्शन है वो उतना अच्छा नहीं है, क्यों, क्योंकि ये परमानेंट नहीं है, ये एक तरीके की टेम्परेरी wiring है। Cleat wiring can't be use for permanent use because sag may be occur after some time of the usage. जो क्लीट wiring है ये परमानेंट या स्थायी तरीके की wiring नहीं होने के कारण इसको हम लोग घरेलू wiring में यूज़ नहीं कर सकते। अगर इसको लंबे समय तक उपयोग किया जाएगा तो इसमें कभी भी सैग आ सकता है, इसके वजह से इसे हम घरेलू यूज़ के लिए प्रेफर नहीं करते। अगला देखते हैं, in this wiring system the cables and wiring is in open air, therefore oil, steam, humidity, smoke, rain, chemical and acidic effect may damage the cables and wires. क्योंकि इस wiring सिस्टम में जो हमारे केबल और वायर हैं वो खुले होते हैं, उसमें कोई कवर नहीं होता, तो उसमें कहीं से भी बाहर एटमॉस्फेयर से ऑयल हो गया, धुआँ, मॉइस्चर हो गया, बारिश का पानी और कोई भी केमिकल या फिर कोई भी एसिडिक इफ़ेक्ट है वो आसानी से ऑकर हो सकता है। और इन सभी इफ़ेक्ट्स के वजह से जो केबल और वायर के बाहरी इंसुलेशन होते हैं, जो उनका बाहर बाहरी लेयर होता है, ये सभी डैमेज हो सकता है। कंटिन्यूअसली मॉइस्चर की वजह से उसका जो इंसुलेशन है वो ख़राब हो सकता है, वायर्स में फॉल्ट आ सकता है। ये जो इसका डिसएडवांटेज है, ये सब, ये सबसे मेन डिसएडवांटेज हो, होता है क्लीट wiring का, क्यों इसमें सारे वायर्स ओपन होते हैं, किसी भी कवर द्वारा ढके नहीं होते। नेक्स्ट है, it is not lasting wire system because of the weather effect, risk of fire and wear and tear. ये तरीके की जो wiring होती है वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती। पहली तो because of the weather effect, risk of fire and wear, wear and tear.
वेदर इफ़ेक्ट के वजह से, जैसे कि मॉइस्चर के वजह से, वाटर ड्रॉप के वजह से और continue pollution polluted continue polluted air के कांटेक्ट में आने की वजह से जो हमारे वायर्स का बाहर का इंसुलेशन होगा वो डैमेज हो जाएगा। और अगर इंसुलेशन में कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो शॉर्ट सर्किटिंग का चांसेस बन सकता है और इस शॉर्ट सर्किटिंग की वजह से कोई भी फायर हजार्ड्स हो सकते हैं, कोई भी कहीं भी आग लगने का नुकसान हो सकता है, आग लगने का खतरा बन सकता है। तो इस क्लिट wiring में जो सबसे ज़्यादा खतरा होगा वो होगा फायर या फिर शॉर्ट सर्किटिंग का। It can be used only on 250 और 440 वोल्ट्स ऑन लो टेम्परेचर। इस तरीके के वायर हमारे लो रेटिंग के लिए यूज़ होंगे। 250 से लेके 440 वोल्ट तक के रेटिंग के लिए हम इस वायर का, इस wiring का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ सिर्फ लो टेम्परेचर पे ही इस wiring का यूज़ हो सकता है, क्योंकि टेम्परेचर के हाई होने से कोई भी मेल्टिंग इफ़ेक्ट क्रिएट होता है, कहीं पे भी वायर्स का इंसुलेशन पिघल जाएगा तो, तो वायर्स जो है शॉर्ट सर्किटिंग के वजह से बर्न हो सकते हैं। There is always a risk of fire and electric shock. क्योंकि ये एक टेम्परेरी wiring है, इसके इंसुलेशन में किसी भी तरीके का प्रॉब्लम आने से ये आग लगने का सबसे ज़्यादा खतरा हो जाता है। साथ ही साथ अगर बाई चांस फायर हजार्ड्स नहीं होते हैं तो भी किसी पर्सन के द्वारा टच होने पर इलेक्ट्रिक शॉक का भी खतरा हो सकता है। तो ये हमारे cleat wiring के बहुत सारे डिसएडवांटेजेस भी हैं। इसके वजह से इसे एक टेम्परेरी एक टेम्परेरी रूप पर उपयोग किया जाता है। अभी के डेट पे cleat wiring को उतने ज़्यादा उपयोग में लाया नहीं जाता, अभी इसकी उपयोगिता कम हो चुकी है। ये हो गया हमारा cleat wiring का एक बेसिक बेसिक इंट्रोडक्शन, उसके कुछ डायग्रामेटिक इंफॉर्मेशन, उसको एक डायग्राम के फॉर्म में समझ लिए हम। cleat wiring दिखता कैसे है, उसके क्या-क्या फ़ायदे हुए, उसके क्या-क्या नुकसान हैं, उसके क्या-क्या ड्रॉबैक्स हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन हमने कर लिया। अब हम wiring के नेक्स्ट टाइप को डिस्कशन करेंगे। कौन सा है next type? Wooden casing and capping wiring. इस तरीके का wiring सिस्टम घरेलू इंस्टॉलेशन के लिए, एक डोमेस्टिक पर्पस के लिए लो वोल्टेज पर किया जाता है। Casing and capping wiring system was famous wiring system in the past, but it is considered obsolete this year because of conduit and sheath wiring system. इस तरीके का जो wiring सिस्टम होगा इसमें वी आई आर या फिर पी वी सी या फिर कोई भी अलग तरीके का इंसुलेटेड केबल यूज़ करते हैं। इस तरीके के wiring में wooden casing capping wiring जो है पास्ट टाइम में, हमारे पिछले समय में बहुत उपयोगी होता था, बहुत फेमस भी था, लेकिन अब ये ऑफ ट्रेंड हो चुका है।
इस तरीके के सिस्टम में केसिंग के लिए एक अच्छे क्वालिटी के लकड़ी का उपयोग करते हैं। The cables were carried through the wooden casing enclosures. The casing is made up of strip of wood with parallel grooves cut lengthwise so as to accommodate VIR cables. इसमें इस तरीके के केसिंग में एक अच्छे क्वालिटी का लकड़ी को यूज़ करते हैं, एक मजबूत और सख्त लकड़ी जिसमें केसिंग के लिए एक लकड़ी के पट्टी को यूज़ किया जाता है। इस टाइप के wiring सिस्टम में जो लकड़ी के स्ट्रिप होंगे, जो लकड़ी के पट्टे होंगे, उसमें उसकी लंबाई के पैरेलल या फिर उसकी लंबाई के समानांतर ही खांचे बनाए जाएंगे जिसमें उसके वायर को रखा जाएगा। डिफरेंट डिफरेंट वायर को बिछाने के लिए उसमें कई खांचे बने होते हैं। The grooves were made to separate opposite polarity. The capping used to cover the wires and cables installed and fitted in the casing. Casing में जो खांचे बने हुए होते हैं उसमें वायर्स को रखा जाता है और उसके ऊपर लकड़ी का ही एक कवर चढ़ाया जाता है जिसे कहते हैं capping. तो जो केसिंग होता है उसे दीवार पर लगाया जाता है, उसमें खांचे बने होते हैं और उसके ऊपर उसे ढकने के लिए जो लकड़ी का पट्टा होता है उसे capping कहते हैं। जो capping और केसिंग है, इन दोनों का जो चौड़ाई है, इनकी जो विड्थ है वो सिमिलर होती है, वो सेम आकार की होती है। जो wooden casing wiring होता है ये क्योंकि लकड़ी का बना होता है इसलिए इसे ज़्यादा नमी वाले जगहों पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जहाँ पर कंटिन्यूअस मॉइस्चर होगा वहाँ पे ये wiring, वहाँ पे यह wiring सुटेबल नहीं होगा क्योंकि मॉइस्चर की वजह से वुडन जो है ख़राब हो जाएगा। जो पुराने घर होते हैं उनमें इस तरीके की wiring जनरली देखा जा सकता है जिसमें लकड़ी के पट्टों पर वायर्स को बिछाकर उसे एक दूसरे लकड़ी के पट्टे से ढक ढका जाता है। चलिए देखते हैं कैसा दिखता है ये। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लकड़ी का एक लंबा पट्टी है जिस पर दो खांचे बने हुए हैं, ये और ये। इन दोनों पर वायर्स को गुजारा जाता है और उसके ऊपर ये जो capping बनी हुई है इस capping को रख के उसे फिक्स किया जाएगा। cleat wiring में क्या होता था? cleat wiring में भी कुछ चीनी मिट्टी के खांचे हो, होते थे जिनमें वायर को फिक्स करते थे, लेकिन उसमें सिर्फ कुछ जगहों पर ही पकड़ बनाने के लिए ही क्लिट क्लिट्स को यूज़ किया जाता था। लेकिन इस वुडन केसिंग और capping wiring में पूरे वायर्स के कनेक्शन के लिए, पूरे वायर्स को बिछाने के लिए उतने ही लंबे का एक वुडन केसिंग और कैपिंग का यूज़ करेंगे। ये इस डायग्राम से हम उसका क्रॉस सेक्शनल व्यू देख सकते हैं। साइड से ये इस तरीके से दिखेगा। ये नीचे का जो पोर्शन है, यहाँ पर दो वायर्स आए हुए हैं और उसके ऊपर ये जो कैपिंग की हुई है, ये है, इसमें भी देख सकते हैं टॉप व्यू से ये है केसिंग, इसके अंदर वायर्स को इस तरीके से गुजारा गया है, उसके बाद उसे कैपिंग से ढक दिया गया है। ये जो इमेज है इसमें कुछ wiring को दिखाया गया है, वुडन wiring को, जिसमें लकड़ी के पट्टे लगे हुए हैं और जहाँ पर हमें बल्ब फिट करना है या फिर जहाँ पर स्विच है वहाँ पर होल्डर लगा दिया गया है इस तरीके से। ये हो गया wooden casing and capping wiring. इस wiring के कुछ फ़ायदे भी हैं और कुछ नुकसान भी हैं, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन से हैं उसके फ़ायदे और नुकसान। तो पहले उसके फ़ायदे देख लेते हैं, उसके एडवांटेजेस देख लेते हैं। It is cheap wiring system as compare to sheath and conduit wiring system. ये बाकी जो हमारे सिथ और कंडक्ट wiring सिस्टम होंगे इससे बहुत सस्ते तरीके का wiring है। उनकी तुलना में, उनके कंपैरिजन में ये कम रेट पर इंस्टॉल किया जा सकता है। It is strong and long lasting wiring system. Customization can be easily done in the wiring system. ये एक लॉन्ग लास्टिंग है। ये जो wiring सिस्टम है ये लॉन्ग लास्टिंग होता है। cleat wiring से काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है। ये लगभग 20 साल तक के यूज़ में लाया जा सकता है। इसमें कस्टमाइजेशन भी आसानी से हो सकता है। इसमें कोई भी हमको अगर चेंजेस करना है, wiring में कहीं और कनेक्शन बढ़ाना है, कुछ जोड़ना है, तो ये कस्टमाइजेशन भी, भी हमारे इस wooden casing capping wiring में पॉसिबल है। If phase and neutral wire is installed in separate slots then repairing is easy. क्योंकि हम लोग इसमें दो वायर्स को बिछाने के लिए दो स्लॉट बना, बनाए हुए रहते हैं। अगर ये हो गया, अगर ये हमारा एक वुडन पीस है तो इसमें दोनों wiring के लिए एक यहाँ पर और एक यहाँ पर इस तरीके का दो स्लॉट बनाए रहते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है, रिपेयरिंग में आसानी हो जाती है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें शॉर्ट सर्किटिंग का जो खतरा है वो भी कम हो जाता है।
Stay for long time in the field due to strong insulation of capping and casing. इसे हम फील्ड में लंबे समय के लिए भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका जो इंसुलेशन है वो capping केसिंग के वजह से बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है। It stays safe from oil, steam, smoke and rain. इस तरीके के wiring में हमारे जो केबल होंगे वो ऑयल, स्टीम, स्मोक, बारिश इन सबसे बचे रहेंगे क्योंकि इस पर एक कवर चढ़ा दिया गया है, एक वुडन प्लेट का कवर चढ़ा दिया गया है। इसके वजह से ऑयल, स्टीम हो गया, स्मोक, रेन, इन सबसे हमारा वायर सेफ रहेगा। No risk of electric shock due to covered wires and cables in case, casing and capping. इस तरीके के wiring में इलेक्ट्रिक शॉक का खतरा बहुत ही कम होगा। पहली बात तो ये है कि वायर्स हमारे खुले नहीं हैं, वायर्स या केबल्स हैं वो केसिंग और capping के हेल्प से ढके हुए हैं। इसके साथ ही साथ है जो लकड़ी का टुकड़ा है वो हमारा विद्युत का कुचालक है, उसमें विद्युत का प्रवाह नहीं होता है, तो इस, इसकी वजह से इसमें इलेक्ट्रिक शॉक का बिल खतरा जो है बहुत ही कम होता है, एकदम नेग्लिजिबल होता है, ना के बराबर। तो ये हमारे हो गए कुछ इसके फ़ायदे कि ये पहली बात तो इसका इंसुलेशन अच्छा होता है, इसमें इलेक्ट्रिक शॉक से बचा जा सकता है क्योंकि इसमें सेपरेट स्लॉट होते हैं, इसके वजह से रिपेयरिंग भी आसान होता है और कोई भी करेक्शन पॉसिबल है, कोई भी कस्टमाइजेशन इसमें आसानी से किया जा सकता है और यह सस्ता भी होता है। साथ ही साथ ऑयल, स्टीम, धुआं, बारिश इन सबसे वायर जो है हमारा सेफ रहता है। तो ये हो गए इसके कुछ एडवांटेजेस। अब देख लेते हैं इसमें क्या-क्या ड्रॉबैक्स हैं, क्या-क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं इस तरीके की wiring में। Disadvantages of casing capping wiring. There is a high risk of fire in casing and capping wiring system. इस तरीके के wiring सिस्टम में जो फायर का रिस्क काफ़ी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि अगर कहीं पे भी गलती से भी शॉर्ट सर्किटिंग होगी तो जो आग है वो उस लकड़ी में भी फैल जाएगा जिसके थ्रू हम केसिंग और capping किए थे। तो क्या होगा, लकड़ी जलकर और जो आग है वो और बड़ा आकार ले लेगा और बड़े हजार्ड्स हो सकते हैं, बड़े नुकसान भी हो सकते हैं। Not suitable in the acidic alkalis and humidity conditions. ये जो हमारा केसिंग capping है वो ज़्यादा ह्यूमिडिटी के लिए उतना सुटेबल नहीं है। Costly repairing and need more material. इसका जो रिपेयरिंग है वो कॉस्टली होता है और इसमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत होती है। Material can't be found easily in the contemporary. White ants may damage the casing and capping of the wood. जो वाइट एंट्स होती हैं, जो सफ़ेद चींटियाँ होंगी या फिर जो दीमक वगैरह होंगे, वो इस केसिंग और कैपिंग को डैमेज कर सकते हैं, जिससे जो दीमक होगा वो लकड़ी को ख़राब कर देगा। इसके वजह से wiring भी ख़राब हो सकती है। ये है केसिंग कैपिंग के मेन डिसएडवांटेजेस जो हमने अभी देखा। ये तो हो गया हमारा wooden casing and capping wiring. हमने दो wiring का तरीका पढ़ लिया है।
आज का लेक्चर हम यही ख़त्म करते हैं। बाकी जो भी टाइप्स बचे हुए हैं wiring के, उसे हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। Thank you.